Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में हिंदी साहित्य के 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। और ये सारे वही क्वेश्चन है हिंदी साहित्य के जो बार बार पेपर में लगातार सभी पेपरों में पूछे जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा मतलब ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन है, हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम है बंग महिला। बंग महिला। खड़ी बोली के सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि माने जाते हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। फणीश्वर नाथ रेणु किसके लेखक हैं? मैला आंचल के। मैला आंचल के। गोदान किसकी कृति है? गोदान के रचनाकार है प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद। कस्तूरी कुंडल बसे आत्मकथा है मैत्रेय पुष्पा की। चरणदास चोर किसकी नाट्य कृति है? हबीब तनवीर की। हबीब तनवीर की। अब अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, भूषण बिनु न विराजई कविता वनिता मित्र, यह कथन किसका है? केशवदास का। यह कथन किसका है? केशवदास का। ज्ञान मार्गी शाखा के कवियों को किस नाम से पुकारा जाता है? संत कवि के नाम से। संत इन मुसलमान हरिजनन पर कोटिक हिंदुन वारिये, यह कथन किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा था इन मुसलमान हरिजनन पर कौटिक हिंदू वारिये। अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? स्वयंभू को। चंदर बरदाई किसके दरबारी कवि थे? पृथ्वीराज चौहान के। मलिक मोहम्मद जायसी को जायसी कहा जाता है क्योंकि वे जायक्स जायस नामक स्थान के निवासी थे। रीतिकाल का वह कौन सा कवि है जो अपनी मात्र एक कृति से हिंदी साहित्य में अमर हो गया? बिहारी।
कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है? केशवदास को। द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर हुआ है? महावीर प्रसाद द्विवेदी के। हिंदी प्रदीप के यशस्वी संपादक का नाम है बालकृष्ण भट्ट। निम्नलिखित में कौन सरस्वती पत्रिका के संपादक नहीं रहे हैं? श्याम सुंदर दास, महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्री नारायण चतुर्वेदी या फिर शांतिप्रिय द्विवेदी। तो इसका आंसर हो जाएगा शांतिप्रिय द्विवेदी, जो सरस्वती पत्रिका उसके संपादक नहीं रहे हैं। उसने कहा था कि मुख्य पात्र का नाम है लहना सिंह, और उसने कहा था जो पुस्तक इसके जो रचना इसके रचनाकार कौन है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक प्रसाद का नहीं है? तो यह जो सिंदूर की होली है यह जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं, जबकि जनमेजय का नागयज्ञ, स्कंदगुप्त और ध्रुव स्वामी ये तीनों ही जयशंकर प्रसाद के नाटक हैं। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को इस नाम से भी जाना जाता है, गद्य काल के नाम से। हिंदी साहित्य में प्रयोगवाद के प्रवर्तक का नाम है अज्ञेय। प्रयोगवाद, प्रयोगवाद के प्रवर्तक का नाम है अज्ञेय। मृगनयनी उपन्यास के रचनाकार हैं वृंदावन लाल वर्मा। वृंदावन लाल वर्मा। जायसी किस धारा के कवि हैं? प्रेमाख्यानक काव्यधारा के। प्रेमाख्यानक काव्यधारा के। अब उसके बाद 24 नंबर क्वेश्चन है, कौन सी पुस्तक प्रेमचंद्र द्वारा लिखित नहीं है? कायाकल्प, जय पराजय, रंगभूमि और प्रेमाश्रय। तो जय पराजय पुस्तक जो है यह प्रेमचंद्र के द्वारा लिखी नहीं गई है। कितने पाकिस्तान नामक उपन्यास के लेखक हैं? कमलेश्वर। मैथिल कोकिल किसे कहा जाता है? विद्यापति को। प्रकृत के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? सुमित्रानंदन पंत को। एक भारतीय आत्मा किसे कहा जाता है? माखनलाल चतुर्वेदी को।
कथा सम्राट किसे कहा जाता है? प्रेमचंद को। बाल चित्रण में कौन सा कवि श्रेष्ठ है? सूरदास। हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा था आरंभिक काल को वीर गाथा काल। अब यहाँ पे थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, वीर गाथा काल का कवि नहीं है। तो यहाँ जो नामदेव है यह वीर गाथा काल के कवि नहीं, जबकि चंद्र बरदाई, जगनिक और मधुकर ये तीनों वीर गाथा काल के कवि हैं। वीर गाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते हैं चंद्र बरदाई। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार हैं चंद्र बरदाई। कबीरदास की भाषा थी सधुक्कड़ी। कटकटान कपि कुंजर भारी, दो भुज दंड तमक महिमा मंडन, डोलत धरन सभासद सभापद खसे, चले भाज भय मारुत ग्रसे। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता हैं। इस पंक्ति के रचयिता तुलसीदास। कौन है? तुलसीदास। नयन जो देखा कमल सा, निर्मल नीर शरीर, हंसत जो देखा हंस सा, भा दसन न गहीर। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता है जायसी। कौन है? जायसी। शिवा बावनी के रचनाकार हैं भूषण। नर की ओर नर की ओर नल की गति, एक करी जोय, जेतो नीचो है चले तेतो ऊंचे होए। प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता हैं बिहारी लाल। बिहारी लाल। सखी वे मुझसे कहकर जाते के रचयिता हैं मैथिली शरण गुप्त। हिंदी कविता को छंदों की परिधि से मुक्त कराने वाले थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तितली किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद की। अतीत के चलचित्र के रचयिता हैं महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा। पल्लव के रचयिता हैं सुमित्रा नंदन पंत।
चिंतामणि के रचयिता हैं रामचंद्र शुक्ल। जनमेजय का नागयज्ञ किसकी कृति है? जयशंकर प्रसाद। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता हैं भगवती चरण वर्मा। निम्नलिखित में सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? राजेंद्र प्रसाद ने। अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी, उपयुक्त पंक्तियां किस काव्य की हैं? तो यह है यशोधरा की, और यशोधरा के लेखक हैं मैथिली शरण गुप्त। हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का देऊं उपहार, उषा ने हंस अभिवादन किया और पहनाया हीरे का हार। प्रस्तुत पंक्तियों का रचयिता है जयशंकर प्रसाद। कौन है? जयशंकर प्रसाद। तो यहाँ पे हमारे फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।